Hello guys, welcome back to my channel. और आज हम रिव्यू करेंगे TBPHP brand के derma pen का। और ये इंग्लैंड बेस्ड कंपनी है, लेकिन इसकी मैन्युफैक्चरिंग चाइना में होती है। तो जो ये पेन है, ये पेन ऐसा कुछ दिखता है और इसके साथ में निडल हेड आता है। तो जो ये पेन है ये microneedling therapy पे काम करता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि microneedling therapy होती क्या है। जो microneedling है वो एक कॉस्मेटिक डर्मेटोलॉजिकल प्रोसीजर है। इसके अंदर माइक्रो नीडल्स होती हैं जो हमारे स्किन को पंचर करती हैं और हमारे स्किन काफी टाइम्स पंचर होती है, लाइक मोर देन 100 टाइम्स। और जब हमारी स्किन पंचर होती है तो छोटे छोटे होल्स हो जाते हैं, जिससे हमारे स्किन का कोलाजन बूस्ट होता है और कोलाजन बूस्ट होने के कारण हमारी स्किन टाइट होती है। जो रिंकल्स है वो स्किन के वो खत्म हो जाते हैं और जो स्किन है वो फेयर हो जाती है, एंटी एजिंग होती है। तो ऐसे बहुत सारे बेनिफिट हैं microneedling therapy के। तो जो ये पेन है इसके साथ में एक अटैचमेंट आई है, ये निडल हेड होता है जो इसके ऊपर यहाँ पे लगता है। ये जो निडल हेड है वो यूज्ड है। आपको इसके साथ दो निडल हेड मिलेंगे जो पैक्ड आएंगे। मैंने वो ओपन नहीं किए हैं क्योंकि इसे यूज करने के पहले हमें खुद को और इस पेन को सैनिटाइज करना होता है, क्योंकि हमें पता है जो ये निडल्स है वो हमारी स्किन में इंजेक्ट होने वाली है। हम इसे सर्कुलर वे में यूज करते हैं और जब निडल हमारी स्किन में इंजेक्ट होती है तो infection होने के चांसेस हो सकते हैं अगर हमने खुद को और इसकी निडल्स को सैनिटाइज नहीं किया तो। जो बेस्ट टाइम है इस थेरेपी को करने का वो नाइट का टाइम है, ताकि आप इसे करने के बाद काफी टाइम तक अपने घर में रहेंगे और सुबह तक वो चीज हील हो जाएगी और आप फिर बाहर जा सकते हैं। अगर आप करने के बाद तुरंत बाहर जाएंगे तो एयर पोल्यूशन के कारण या बैक्टीरिया के कारण आपको infection हो सकता है। दूसरी बात, इसे यूज करने के बाद पसीना नहीं आना चाहिए। अगर आपके फेस पर chicken pox, small pox, acne, pigmentation के मार्क्स हैं तो अगर आप इसे 1 वीक में एक बार यूज करेंगे तो वो स्कार्स कंप्लीटली आपकी स्किन से गायब हो जाएंगे, चले जाएंगे। आपने वैम्पायर फेशियल के बारे में भी सुना होगा। जो वैम्पायर फेशियल है, पार्लर में क्या किया जाता है कि अपना ब्लड लिया जाता है, उसे प्लाज्मा एक्सट्रैक्ट करते हैं, उस प्लाज्मा से फेशियल करते हैं। तो उस फेशियल को स्टार्ट करने से पहले ये derma pen से थेरेपी की जाती है, इसे अपनी स्किन पे यूज किया जाता है। जब हमारी स्किन हम पंचर कर लेते हैं इस पिन से, उसके बाद हमारे प्लाज्मा को यूज करके हमारा फेशियल किया जाता है, जिससे आपकी स्किन टाइटनिंग काफी अच्छे से होती है। और अगर आपके बालों का वॉल्यूम कम है, अगर आपकी हेयर डेंस नहीं है तो इसे आप अपने scalp पर भी यूज कर सकते हैं। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको अपनी scalp को सैनिटाइज करना है। अगर आप इसे बालों पर यूज कर रहे हैं तो आपको मिनी ऑक्सीजन लगाना पड़ेगा इसे यूज करने के बाद। बट अगर आप इसका यूज स्किन पर कर रहे हैं तो इसे यूज करने के बाद आपको विटामिन सी सीरम यूज करना होगा। अगर आपको इसके बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए कि पेन कैसे काम करता है, कैसे चलता है, इसकी वर्किंग कैसे है, कैसे इसे कंट्रोल करना है, तो मैं इसकी पूरी डिटेल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। इसे यूज करते हुए और एक चीज का ध्यान रखना कि जो ये पेन है ये आपको मेडिकल सुपरविजन के अंडर ही यूज करना है। अगर आप इसे DIY base पे यूज करना चाहते हैं तो आपको बहुत केयर लेनी है। तो इसे यूज करने से पहले आप पूरा वीडियो देख लें, उसके बाद ही आप इसे यूज करें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपने स्किन को हेल्दी बनाने में, स्कारलेस बनाने में, एंटी एजिंग करने में, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को जरूर देखना। अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो मेरा वीडियो शेयर करना, लाइक करना और मेरा चैनल SUBSCRIBE करना। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।